और इसी बीच बड़ी खबर, भारत पाकिस्तान जल समझौते को लेकर के भारत ने पाकिस्तान को नोटिस दिया। समझौते में बदलाव का नोटिस दिया गया है। सिंधु जल समझौते की समीक्षा भारत करेगा। आतंकवाद और पानी साथ साथ नहीं, तो ये बड़ी जानकारी भारत की तरफ से एक बार फिर से ठोस कदम उठाते हुए, और भारत हर मोर्चे पर पाकिस्तान को यही कहता रहा है।
और मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान को आ, पाकिस्तान को जो पानी जा रहा है भारत से, भारत को रोक देना चाहिए। ठीक है, रोक दो उस पानी को। एक बार पानी रुक जाएगा, एक बार सूखा पड़ेगा, लोग त्राई त्राई वहां पे होगी, उसके बाद कश्मीर के ऊपर जरा इनसे बातचीत करेंगे कि भाई अगर तुम्हें पानी चाहिए जिंदा रहने के लिए तो पीओके खाली करो।
भारत जो मामलात हैं, सबसे अहम मसला, देरीना मसला कश्मीर के अलावा जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान रहा वो पानी का मसला है। और भारत ने कोई मौका वक्त आने पे गंवाया नहीं जब पाकिस्तान पे इस तरह वार न की हो। इससे पहले भारत की जानिब से एक डॉक्ट्राइन सामने आई, कोल्ड वॉर स्ट्रैटेजी जो उनकी थी, लेकिन अब लग रहा है कि ये बदल रही है। होती साहब, वाटर ट्रांसपोर्ट मंसूबा भारत का ये क्या है, इसका बजट कितना है और पाकिस्तान को किस तरीके से नुकसान पहुंचाने की कोशिश है ये?
खुशहाली हो जाएगी पाकिस्तान में। यही चीज़ है कि ज़ेर ज़मीन पानी जा रहा है, फसलों को कहाँ से सैराब करेंगे आप? पहली चीज़ ये है कि फसलें कहाँ से सैराब होंगी? पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है, ठीक है, वो अगर आपकी ज़राअत ही आपकी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है, हमारे पास ना कोई मतलब यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ है प्रॉपर, ना हम हर चीज़ बाहर से एक्सपोर्ट कर रहे होते हैं, ठीक है, हमारे से इम्पोर्ट कर रहे होते हैं, सॉरी, जो चीज़ खाने की होती है मतलब गंदम हम यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं, लेकिन पानी की वजह से, किल्लत की वजह से हम नहीं कर पा रहे।
India controls 20% of the total water of the Indus system. Pakistan को 80% मिलता है। और भारत ये कह रहा है कि तुम्हें 80% क्यों मिलता है भाई? तुम्हारी बिलांद भर का देश, बिलांद भर की कितने हैं? 23-24 करोड़ है पाकिस्तानी। पाकिस्तानी सिर्फ 23-24 करोड़ है। भारतवासी कितने हैं? मोर देन 140 करोड़, 1.4 बिलियन।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों 1960 में ऐसा ट्रीटी हो गया, पता नहीं कौन से दबाव में थे उस समय की गवर्नमेंट, कि पाकिस्तान को भारत की तीन नदियों का 80% वाटर का एक्सेस मिल गया और दो नदियों के भी पानी का एक्सेस मिल गया उनको, और भारत जहां से वो नदियां निकलती हैं सिर्फ 20% यूज कर पाएगा। ऐसा ट्रीटी बना दिया गया। अब भारत जो है दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड देश हो गया, सबसे ज़्यादा आबादी हो गई है। पानी की ज़रूरत हमें ज़्यादा है कि पाकिस्तान को? हमें ज़्यादा है। हमारे देश से पानी निकलता है तो उसका यूज हमें ज़्यादा करना चाहिए कि पाकिस्तान को? इसका जवाब आप खुद दें। चाइना से पानी निकलता है, चाइना मन मर्जी उसका यूज करता है, 50% 60% जितना कर सकता है उतना करता है, तब जाके भारत में देता है। और भारत ऐसी ट्रीटी हमारे गवर्नमेंट ने उस समय साइन कर लिया 1960 में कि हम नहीं यूज करेंगे, हमारे देश से ही निकलेगा लेकिन हम सिर्फ 20% यूज करेंगे। तो वो ट्रीटी अब गवर्नमेंट कह रही है करंट वाली कि भाई वो ट्रीटी अब नहीं मानी जाएगी, वो बहुत पुरानी हो गई है, ठीक है, अब हम उसको रिव्यू करेंगे और अब बराबरी का फैसला होगा। बराबरी इन द सेंस कि हमारी पॉपुलेशन ज़्यादा है तो हम पानी यूज ज़्यादा करेंगे, सिंपल सी बात है।
जी देखें, india, अफगानिस्तान, सी पैक और पानी, इन तीन बड़े मसाइल को हमेशा सामने रखना चाहिए जब india की बात हो रही हो। सबसे बड़ा मसला उनके लिए अफगानिस्तान भी नहीं है, सी पैक भी नहीं है, पानी है। क्योंकि india की जो जियोग्राफी है उसके लिहाज से अगर उनकी वाटर जो फूड बास्केट है उसको अगर ज़िंदा रहना है पंजाब और दीगर इलाकों में तो उनको मज़ीद पानी चाहिए, इससे दो तीन गुना चाहिए जो अब है। पाकिस्तान को इससे जो कि अब है इससे दस गुना ज़्यादा पानी चाहिए, क्योंकि सिंध चीख रहा है, जो साउदर्न पंजाब है वो चीख रहा है कि हमारा पानी पूरा नहीं है। इस मामले में india ने एक स्टेप लिया, पहल की, वो ये कि 400 अरब रुपए लगा के उन्होंने, चूंकि दुनिया में ये कानून है कि आप किसी का पानी रोक नहीं सकते, अब वो रोकेंगे नहीं, उन्होंने वाटर ट्रांसपोर्ट का 400 अरब रुपए का मंसूबा बनाकर सिंध, झेलम और चनाब पे जो उनके इलाके में ये दरिया हैं वहां पे वाटर ट्रांसपोर्ट का मंसूबा बना के झीलें बना रहे हैं। वो झीलें एक किस्म का डैम ही होती हैं, लेकिन उसको रन ऑफ वाटर कहते हैं और वो run off water slow water, उसके जरिए वो ये कर रहे हैं कि पानी जो हमारा है उसका फ्लो पाकिस्तान की तरफ कम हो जाएगा। जब ये कम हो जाएगा तो पाकिस्तान का मजीद पानी कम हो जाएगा। उससे होगा क्या कि सिंध मजीद रेगिस्तान बन जाएगा, जो साउदर्न पंजाब है उसमें रेगिस्तानी इलाके बढ़ जाएंगे। इस सिस्टम को रोकने के लिए पाकिस्तान ने जो कुछ अभी तक किया है वो तो है वर्ल्ड बैंक के जरिए, लेकिन भारत जो अफगानिस्तान में और सी पैक पे अब एग्रेशन दिखा रहा है, वो एग्रेशन दर हकीकत इस पे है कि ये आगे जाकर जंग की सूरत में बदल सकता है। पाकिस्तान को अभी से एक स्टेप लेना चाहिए, वो ये कि वर्ल्ड बैंक में जाकर वो ये कहे कि पानी रोकने के लिए मुख्तलिफ मंसूबे, जो वुलर बैराज के अलावा, वुलर बैराज को तो स्टॉप कर दिया गया, लेकिन जो दूसरे मंसूबे हैं छोटे बड़े, उनको भी रोका जाए।
अच्छा, होती साहब ने जैसे कहा कि यकीनी तौर पर ये बहुत बड़ा एक संगीन मसला है और मोदी के बयानात भी हमारे सामने हैं और भारत मुतअद्दिद इससे पहले अटेम्प्ट्स कर चुका है, वो पाकिस्तानी दरियाओं का पानी मुतासर कर चुका है। लेकिन अलमिया ये है कि जो होती साहब ने इस मसले की तरफ तवज्जो दिलाई, ये वुलर बराज का बुनियादी तौर पर मामला है। गुज़श्ता पंद्रह सालों से ये पाकिस्तानी हुकाम और जो इंडस वाटर कमिश्नर है उनके दरमियान पंद्रह साल से तनाज़ा जारी है। बेशतर इसके ऊपर इजलास हो चुके हैं लेकिन कोई इत्तफाक राय नहीं हो पाया, चूंकि भारत का हमेशा ये मौक़िफ़ रहा है कि ये आबी ट्रांसपोर्टेशन के लिए मामला यूज़ होगा, लेकिन जब वो पानी को डाइवर्ट करते हैं उसके बाद कुछ नहीं पता कि उस पानी को किस तरीके से इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि बदकिस्मती के साथ जहां भारत मुसलसल आबी जारहियत के जरिए पाकिस्तान को उसके पानी का जो राइट शेयर उससे मुतासिर कर रहा है, हमने जब कभी भी Indus water treaty के मुताबिक आलमी अदालतों में गए, हम कभी भी भारत के खिलाफ केस नहीं जीत सके। रिसेंटली हमारा दरिया नीलम दरिया नीलम के ऊपर बनने वाला नीलम झेलम पानी पन बिजली मंसूबा पांच सौ रुपये लागत से मुकम्मल हुआ, पानी कम मिलेगा चूंकि भारत ने उससे पहले किशन गंगा डैम बना लिया। हम आलमी सालसी अदालत में गए, वहां पर होता क्या है, हमारी ढोक के ऊपर लगाए गए अफसरान वो कारकर्दगी नहीं दिखा पाते जिस तरीके से करना चाहिए। बदकिस्मती से।
इंडस वाटर कमिश्नर जिसका सबसे अहम होता है, मुस्लिम लीग नून के दौर के अंदर मुस्तकिल तौर के ऊपर इंडस वाटर कमिश्नर की अपॉइंटमेंट नहीं की गई। इस नेस्पाक के ऑफिसर थे मिर्जा आसिफ बेग, उनको अपॉइंट रखा गया। उनके जरिए से आलमी अदालतों में मुकदमात लड़ने के लिए अपनी लीगल टीम को मनपसंद लोगों को हायर किया करवाया गया, करोड़ों रुपए की तनख्वाहें दी गई, हुआ कुछ नहीं।
अच्छा
अब दोबारा उनका जो Mirza Asif Baig important point, Indus water commissioner की मुद्दत मुलाजमत पूरी हो चुकी है, आबी तनाज़ात के ऊपर उन्होंने मामला टेकअप करने होते हैं।
अच्छा मैं, मैं
अब वजारत पानी और बिजली के एक ऑफिस अब्बासी से अपील है कि ये बहुत अहम पोस्ट है पाकिस्तान के लिए और भारत से आबी तनाज़ात को हल करने के लिए मुस्तकिल तौर के ऊपर इंडस वाटर कमिश्नर की तकर्री होनी चाहिए।
अच्छा ठीक है, आप दोनों साहिबान की काफ़ी एक्सपर्टीज़ इस इस हवाले से। मुझे एक सवाल का जवाब दे दीजिएगा। ठीक है, india ने तो अपने हवाले से जो करना है कर रहा है, डेफिनेटली तमाम ममालिक जो भी उनके बेनिफिट में है, जो उनके इंटरेस्ट में है वो करेंगे। आपके मुल्क के अंदर जो सालाना पानी ज़ाया हो रहा है, आपके मुल्क के अंदर अभी कितनी कैपेसिटी है कि आप डैम्स बना सकते हैं आपके नॉर्दर्न एरियाज़ के अंदर, जो इस हवाले से तो जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिसी मेकिंग जिस लेवल पे हम फेल हो रहे हैं, ठीक है हमें india के साथ तो लड़ना चाहिए, india के साथ भी हमारा जो राइट है वर्ल्ड बैंक के फोरम के ऊपर, बाकी।
भारत को पानी वेपनाइज करना चाहिए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करना चाहिए, हर चीज हथियार है। इसराइल ने पेजर वेपनाइज कर दिया, ठीक है जी, इसराइल ने पेजर, मोबाइल फोन, पता नहीं क्या क्या उन्होंने वेपनाइज कर दिया। तो हम पानी क्यों नहीं वेपनाइज कर सकते अगर हमें लगता है कि हम पाकिस्तान के ऊपर, देखिए एक तो हमारी जरूरत है, वो बात तो सही है, दूसरी चीज अगर हम पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर डाल सकते हैं तो क्यों नहीं। प्यास लगेगी, बाप बाप करके अपने आप आएंगे ये लोग। और ये जरूरी है पाकिस्तान की बाहें मरोड़ना, क्योंकि ये जो जज्बे वाली कौम है ना, जो कलमा पढ़ के मुल्क बना था, इन लोगों को टाइट करने का दोस्तों वक्त आ गया। आप जानते हैं जम्मू में क्या हो रहा है, आप जानते हैं आतंकवाद, तो आतंकवाद के साथ ठीक है आपने आतंकवादियों को मार दिया, राइट, लेकिन आपको नए नए तरीके निकालने पड़ेंगे पाकिस्तानी स्टेट के ऊपर और प्रेशर डालने का, और प्रेशर डालने का। इनको ये पता होना चाहिए कि they are dependent upon India for water. इनको बात पता होनी चाहिए कि भाई india पे डिपेंडेंट है पानी के लिए। अगर भारत पानी रोक देगा पाकिस्तान में सूखा पड़ जाएगा। और हमारे पास इतने डैम्स, एक तो नालायकों ने डैम नहीं बनाए, चोर है ना, चोर है पाकिस्तानी, आवाम भी चोर है, और इनके जो ऊपर हैं इनके लीडर्स वो भी चोर हैं। साकिब निसार है चीफ जस्टिस, उसने हर एक पाकिस्तानी से बोला कि तुम मुझे दस रुपए दो, बीस रुपए दो, तुम पचास रुपए दो, सौ रुपए अपनी अपनी औकात के हिसाब से पैसे दो। तो सब लोगों ने पैसे दिए, उसको करोड़ों रुपए इकट्ठा करके अमेरिका भाग गया भाई। डैम बनाने के लिए उसने पैसे लिए थे। उसने बोला कि तुम दस दस बीस बीस रुपए दो, सारे पाकिस्तानी पैसा देंगे, मैं डैम बनाऊंगा। किसी ने उससे ये नहीं पूछा कि आप तो चीफ जस्टिस हैं पाकिस्तान के, आप कैसे डैम बनाएंगे? उसने बोला नहीं मैं बना दूंगा, डोंट वरी। फिर जब उससे पूछा गया कि इतने करोड़ों रुपए कहां गए, कहता उसकी तो मैंने ऐड दे दी अखबार में, खत्म हो गए, thank you, bye bye, tata.
तो वो पैसे खा गया। तो ये पाकिस्तान में हो रहा है। ये लोग भी डैम बनाते अपने नहीं बनाते, आलसी लोग हैं। हराम का खाने की जिसको एक बार जबान पे हराम लग जाए, दोस्तों ये बात सच है, कड़वी बात है लेकिन सच है, जिसको एक बार हराम लग जाए ना वो कभी मेहनत करके नहीं खा सकता। It is impossible कि वो मेहनत करके खाए। उसको हराम की आदत, पाकिस्तान को हराम की आदत लग गई है। और मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान को आ, पाकिस्तान को जो पानी जा रहा है भारत से, भारत को रोक देना चाहिए। ठीक है, रोक दो पानी को। एक बार पानी रुक जाएगा, एक बार सूखा पड़ेगा, लोग तराई तराई वहां पे होगी, उसके बाद कश्मीर के ऊपर जरा इनसे बातचीत करेंगे कि भाई अगर तुम्हें पानी चाहिए जिंदा रहने के लिए तो पीओके खाली करो। हथियार है ना पानी, जैसे पेजर हथियार है, जैसे वॉकी टॉकी हथियार है, जैसे और चीजें हथियार है, पानी भी तो हथियार है। Let's use water and let's use water.